Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम एपिसोड 19 स्टार्ट करने जा रहे हैं एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया के प्रीलिम्स क्रैश कोर्स का। कल हमने जैनिज्म आर्किटेक्चर तक पढ़ लिया था, आज हम जैनिज्म लिटरेचर और Buddhism शुरू करेंगे। कल तक Buddhism भी ख़त्म हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं हमारा अगला एपिसोड। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, हमारे सभी N C R T subjects के लिए टेस्ट सीरीज फॉर्मेट में वेरियस कोर्सेज आते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं और दिए गए नंबर पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और साथ ही साथ वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। जैन लिटरेचर, जैन लिटरेचर बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर यूपीएससी के लिए। और मैं आपको बता दूं कि लिटरेचर दो टाइप की होती है, कैनोनिकल और नॉन कैनोनिकल। कैनोनिकल मतलब ऑफिशियल, नॉन कैनोनिकल मतलब non official. Official in the sense कि वो सबसे पहले, सबसे इंडी मतलब सबसे पवित्र बुक है, सबसे सेक्रेड बुक है, उनकी अथॉरिटी है एक, ठीक है, ओल्डेस्ट है, उनकी अथॉरिटी है। तो ये एक तरीके से आप कह सकते हो कैनोनिकल लिटरेचर है वो। जैनिज्म में कैनोनिकल लिटरेचर है अगम, उनको कहते हैं अगमा, ठीक है, अगम लिटरेचर। और अगम में ही कई लिटरेचर हैं, उपंगाज, अंगाज, ठीक है। अर्धमगधी में लिखी गई थी। अर्धमगधी प्रकृति की एक फॉर्म है। प्राकृतिक जैसे आपकी संस्कृत होती है वैसे प्राकृतिक जो लैंग्वेज है ना, उसकी एक फॉर्म है अर्धमगधी। नॉन अगम की बात करूं तो धीरे धीरे जो अगम लिटरेचर पर, अगम, अगम लिटरेचर पे कमेंट्री आती गई, एक्सप्लेनेशन आती गई, इंडिपेंडेंट वर्क भी आते गए, स्कॉलर्स ने भी अपना काम करना शुरू कर दिया। और ये तो कई लैंग्वेजेस में आती गई, प्राकृतिक, संस्कृत, अपभ्रंशा, old Marathi, Rajasthani, Gujarati, Hindi, Kannada, southern languages में भी आती गई, ठीक है। तो अगम लिटरेचर, नॉन अगम लिटरेचर, यानी कि कैनोनिकल लिटरेचर और नॉन कैनोनिकल लिटरेचर, यानी कि ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल लिटरेचर के बारे में आपको पता होना ही चाहिए यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से। लास्ट हम बात कर लेते हैं जैनिज्म का कंट्रीब्यूशन क्या रहा। देखो, वर्णा ऑर्डर को रिफॉर्म, जो वर्णा ऑर्डर के जो इविल्स थे उनको रिफॉर्म करने की कोशिशें इन्होंने की। रीजनल लैंग्वेजेस में नॉन कैनोनिकल लिटरेचर आया तो ऑफ कोर्स रीजनल लैंग्वेजेस की ग्रोथ भी हुई, खासकर कन्नड़ की ग्रोथ जैनिज्म की वजह से बहुत अच्छी हुई। आर्किटेक्चर और लिटरेचर में तो काफ़ी कुछ इन्होंने कंट्रीब्यूट किया ही है, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो जैनिज्म हमारा हो चुका। अब हम बात करते हैं Buddhism की। Buddhism, Buddhism का ओरिजिनेट कहाँ से हुआ? 2600 साल पहले ये ओरिजिनेट हो गया था। वैसे तो मैं बत-, बता दिया आपको कि जैनिज्म Buddhism से ज़्यादा पुराना है, लेकिन Buddhism भी कम पुराना नहीं है, काफ़ी ओल्डेस्ट रिलीजन है, वन ऑफ द ओल्डेस्ट और one of the important religion है साउथ और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ का।
बेसिकली सिद्धार्थ गौतम इनकी टीचिंग्स पे ये बेस्ड है, जो कि 563 बीसी में जन्मे थे। ये भी क्षत्रिय थे महावीर की जैसे, और रॉयल फैमिली में जन्मे थे। कपिलवस्तु लुम्बिनी में जन्मे थे और ये इंडो नेपाल बॉर्डर में सिचुएटेड है लुम्बिनी, वहाँ ये जन्मे थे। कभी-कभी नेपाल के साथ कंट्रोवर्सी भी हो जाती है। नेपाल यही कहता है कि बुद्ध हमारे थे, हम कहते हैं हमारे, नेपाल कहता है हमारे। तो अभी तो वो ये भी कह रहा है नेपाल कि भगवान राम भी हमारे, ठीक है। तो कल ने को ऐसे फिर बोल देगा कि शंघाई हमारा, बीजिंग हमारा, सब कुछ जो है नेपाल ऐसे बोलने वाला है धीरे धीरे। तो 29 की उम्र तक आते आते गौतम बुद्ध समझ चुके थे कि ज़िंदगी में ये जो सामने दिख रहा है ये सब मोह माया है, और इन्होंने सन्यासी जीवन बिताने की निश्चय कर लिया। सेल्फ डिसिप्लिन की इन्होंने बात कर ली। घूमे जंगलों में, कहा जाता था बुद्धा की फिजिक बहुत बढ़िया थी, मतलब एक दिन में बहुत चल लेते थे और एक दिन से ज़्यादा किसी घर में रुकते नहीं थे और एक हफ्ते से ज़्यादा किसी गांव में रुकते नहीं थे, और 28 30 30 किलोमीटर तो पैदल चल लेते थे। तो इनकी जो फिजिक की वो काफ़ी अच्छी थी, हेल्थ बॉडी काफ़ी अच्छी थी। घूमे, कई टीचर से मुलाकात की, लेकिन वो बात नहीं बनी जो इन्होंने ये चाहते थे कि सत्य की, कह सकते हैं ना कि सत्य की अभी तक इनको सफलता हासिल नहीं हुई। एक दिन इन्होंने बोध गया में, जो बिहार में है, एक गांव है, पीपल के पेड़ के नीचे, पीपल का पेड़ वैसे भी बहुत पवित्र माना जाता है हिंदुओं में, तो पीपल के पेड़ के नीचे इन्होंने निश्चय कर लिया कि अब तो मैं परम सत्य को, अल्टीमेट ट्रुथ को पाके रहूंगा और घूमूंगा नहीं। अब मैं एक जगह बैठ के जब तक मुझे नहीं मिलेगा तब तक मैं नहीं उठूंगा। 49 कंसेक्यूटिव डेज तक वो मेडिटेशन में, मेडिटेशन में लगे रहे। जब आँख खुली तो बुद्धा कोई और थे, मेडिटेशन करने से पहले कोई और थे, करने के बाद कोई और हो गए। पहला सरमन ज्ञान उन्होंने सारनाथ में शुरू किया, इनलाइटमेंट प्राप्त होने के बाद बनारस में दिया। और इस इवेंट को धर्म चक्र परिवर्तन भी कहते हैं। यानी कि क्वेश्चन आ जाए कि जो पहला सरमन था उस इवेंट को क्या कहा जाता है, इट इज कॉल्ड धर्म चक्र परिवर्तन, इट इज नोन एज धर्म चक्र परिवर्तन। इसका मतलब है turning the wheel of love. 80 की उम्र में वे चल बसे कुशीनगर में 483 बीसी में। इस इवेंट को कहते हैं महापरिनिर्वाण। महापरिनिर्वाण, वैसे निर्वाणा का मतलब इनलाइटमेंट होता है, निर्वाणा का मतलब इनलाइटमेंट होता है। तो जब इनलाइटमेंट उन्होंने प्राप्त पहले ही कर लिया था, लेकिन महानिर्वाणा होता है डेथ के बाद, जो इनकी 80 बरस की उम्र में हो गई थी 483 बीसी में कुशीनगर यूपी में।
बुद्धिस्ट फिलोसॉफी की बात करते हैं। देखिए, ये हमेशा से मिडिल पाथ की ओर चलते हैं, मतलब ये ऐसे नहीं कहते कि बिल्कुल हमें स्ट्रिक्ट ही चीज़ें अपनानी है और बिल्कुल सब कुछ Jainism की जैसे बिल्कुल घर मोह माया त्याग देना है, नहीं, मिडिल पाथ, मिडिल पाथ पे चलना है। और चार नोबल ट्रुथ ये हमेशा रखते थे, इनको आर्य सत्य भी बोलते हैं, चतुर्वाणी सत्य भी बोलते हैं, चार आर्य सत्य भी बोलते हैं इनको, फोर नोबल ट्रुथ Buddhism का। World is full of sorrow, पहला सत्य, दुनिया में सोरो है, दर्द है, दुख है, ये पहला सत्य। दूसरी बात, इन सारी दुखों की वजह क्या है? डिजायर्स, एक्सपेक्टेशन। तीसरी, तीसरी खुशी की बात है थोड़ी सी कि सोरो को कॉन्क्वायर आप कर सकते हो, इन दुखों को कॉन्क्वायर कर सकते हो, लेकिन आपको अपनी इच्छाओं को कॉन्क्वायर करना पड़ेगा, उस कारण को, उस जड़ को कॉन्क्वायर करना पड़ेगा, कोस को कॉन्क्वायर करना पड़ेगा। और desire can be conquered only by eight fold path which is called as Ashtangika Marga. Ashtangika Marga eight fold path आपको दे रखा है। ये त्रिरत्न है Buddhism के, मतलब ये जो है त्रिरत्न क्या है एक तरीके से, ये वर्ड्स हैं कुछ, ये टर्म्स जो डिनोट करते हैं। जैसे अगर बुद्धा का मतलब क्या है, जिसमें हाईएस्ट पोटेंशियल हो, धम्मा का मतलब क्या है, जो टीचिंग्स है बुद्धा की। संघ क्या होते हैं, जहाँ पे मॉन्क्स को रहना, जिस कानून कायदे में मॉन्क्स को रहना होता है, जिस डिसिप्लिन, सेल्फ डिसिप्लिन में रहना होता है, उस रूल बेस्ड मॉरल ऑर्डर को संघ कहते हैं। एट फोल्ड बात आपको याद होना ही चाहिए। Right understanding, right resolve, right speech, right action, right living, right efforts, right thought और राइट सेल्फ कंसंट्रेशन। इनसे आप क्या पालोगे? डिजायर को कॉन्क्वायर कर लोगे। डिजायर को कॉन्क्वायर क्या कर लोगे तो क्या कॉन्क्वायर हो जाएगा? सोरो, और आप जो है इनलाइटमेंट प्राप्त कर लोगे। पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये सब चीज़ होनी मुश्किल है एक साधारण मानव से, तो हम जैसे लोगों से, लेकिन उन्होंने डर निश्चय कर रहे तो आदमी कुछ भी कर सकता है। लिटरेचर की बात करें तो थ्री पिताकाज हैं, ये कैनोनिकल लिटरेचर है, ठीक है, मैं यहाँ लिख नहीं रखा लेकिन आप याद रखिएगा। पीडीएफ अगर Telegram चैनल पे जब मैं भेजूँ तो आप नोट करें या फिर कहीं भी लिखे तो साइड में लिख लीजिएगा कैनोनिकल लिटरेचर है ऑफिशियल। थ्री पिताकाज, आपने जताका टेल्स भी पढ़ी होगी, क्या सुना होगा, नहीं सुना होगा तो इसमें बता दूंगा मैं। जताका टेल्स बुद्धा के प्रीवियस बर्थ की स्टोरीज हैं। कहा जाता था करीब बुद्धा ने 400-500 जो जन्म पहले ले चुके हैं, तो जो प्रीवियस स्टोरीज है बर्थ की उनको जताका टेल्स कहते हैं। तो नॉन कैनोनिकल है, वो नॉन ऑफिशियल है। ये थ्री पिता का ऑफिशियल है, कैनोनिकल है। और तीन पिता का कौन सी है? विनय पिता का, सुत्त पिता का, अभिधम्म पिता का। विनय पिता का में रूल ऑर्डर है, कैसे रहना चाहिए, कैसे पीना चाहिए, कैसे खाना चाहिए मॉन्क्स को, जो संत मुनि, जो बुद्धिस्ट, जो Buddhism ऑर्डर में रहते हैं। सुत्ता क्या है? जो बुद्धा की टीचिंग्स हैं, उसमें भी कुछ निकाय हैं, कलेक्शन है, दिग निकाय, मजिमा निकाय, संयुक्ता निकाय, अंगुत्तरा निकाय, खुदरा निकाय। ये ध्यान रखना कि ये जो अंगुत्तरा निकाय है ये वही है जिसने इन, जिसमें सोलह महाजनपद मेंशन्ड है, तो ये ध्यान रखना। और वो Jainism की महावस्तु लिटरेचर है जिसमें सोलह महाजनपद मेंशन्ड है, तो याद रखिएगा अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनसे अभिधम्म पिटक का। अभिधम्मा पिटक का क्या है, एक तरीके से फिलोसॉफिकल एनालिसिस है कि हर चीज़ की कैसे सिस्टमाइज तरीके से एनालिसिस किया जाए, टीचिंग की, कोई कुछ बोल रहा है सत्य को कैसे परखा जाए। और भी हैं दिव्यदमसा, दीपवंसा, महावंसा, मिलिंदपाना, और भी टेक्स्ट हैं, ठीक है। अब बुद्धिस्ट काउंसिल की बात करते थे। काउंसिल क्यों होती थी, मैं आपको बता चुका हूँ कि उस टाइम पे लिटरेरी एविडेंस नहीं था। Buddhism जो थे, बुद्धा जो थे वो बोलते थे, लिख के कुछ नहीं पढ़ाते थे। तो बाद में जब शिष्यों को लगा कि इनकी टीचिंग्स को कंपाइल कर लेना चाहिए ताकि आने वाली पीढ़ियों को काफ़ी बेनिफिट हो, ठीक है, एडवांटेज मिले, तो इन्होंने बुद्धिस्ट काउंसिल शुरू की। और बुद्धिस्ट काउंसिल की अगर मैं बात करूँ, पहला हुआ राजगृह में, जिसके पेट्रोनेस थे अजातशत्रु, प्रेसिडेंसी थी महाकश्यप के पास। और इन्होंने क्या किया यहाँ पे, इसके अंदर यहाँ पे सुत्त पिटक और विनय पिटक निकल के आई थी। इसमें मैंने लिखा नहीं, लेकिन आप याद रखिएगा सुत्त पिटक और विनय पिटक निकल के आई थी, ठीक है। अजातशत्रु कौन सी डायनेस्टी के थे, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। चलो मैं बताता हूँ, हर्यंक डायनेस्टी के थे। वैशाली में हुआ सेकंड, कालाशोका। कालाशोका कौन सी डायनेस्टी के थे, शिशुनाग। सबाकमी प्रेसिडेंट थे, ये प्रेसिडेंसी भी याद रखनी ही पड़ेगी आपको। सेकंड काउंसिल में कुछ हुआ नहीं, ये हुआ कि ठीक है, ज़्यादा कुछ खास याद रखने वाली बात है नहीं। थर्ड काउंसिल याद रखिएगा, पाटलिपुत्र में हुआ अशोका के टाइम पे, मोगलीपुत्र तिस्सा इसके प्रेसिडेंट थे। अभिधम्मा पिटक का एस्टेब्लिश हुई, तो पहले में सुत्त पिटक का, विनय पिटक का, पहले काउंसिल में सुत्त पिटक का, विनय पिटक का, और थर्ड में क्या हुई, अभिधम्मा पिटक का, ये याद रखिएगा। सेकंड में जो हुआ वो याद रखने की जरूरत नहीं है। कालाशोका और सबाकमी की प्रेसिडेंसी को याद रखिएगा। बाकी महासंघी, महासंघी का स्कूल के बारे में दिया हो गया है, ये याद रखिएगा। फोर्थ काउंसिल हुआ था कश्मीर में, कनिष्क जो कुशन डायनेस्टी से थे उनकी पेट्रोनेज के अंडर हुआ। ये कनिष्क ही थे जिन्होंने महायाना Buddhism को फैलाने की कोशिश की, और वासुमित्र प्रेसिडेंट थे इस काउंसिल के। कनिष्क की कोशिशों की वजह से ही Buddhism बट गया फोर्थ काउंसिल में महायाना और हीनायाना में। इन दोनों के बीच का डिफरेंस हम कल समझेंगे। चलिए आज के लिए इतना ही। Good bye, thank you.